पर उनके बार-बार अनुरोत पर विपक्ष के नेताओं तक ने उनकी बात नहीं सुनी वेल में आये अपनी सीट से निकल के हर पेकार का व्यवधान किया और यहीं नहीं कई मानने सदक्र तो प्लाकाड लेके जिसके बारे में मानने स्पीकर के समक्ष और मानने चेर्मेन के समक्ष सर्वद हलियो बैठक में ये तैह हुआ था कि कोई भी पार्टी चाए सत्ता रूट पार्टी हो चाए विपक्ष हो कोई भी मानने सदस कभी भी पार्टी लेके प्लाकाड लेके सदन के कारबाई को बिगाड़ेगा नहीं सदन में इस पकार का विवार नहीं करेगा उसके बावजूद आज कई मानने सदस्य प्लाकाड लेके दोनों हाउस दोनों सदनों में आए बार बार अनुरोद किया गया मानने सदस्यों को अपील करी गई कि वो अपने सीट पर बैठ के बोलें बार बार अपील किया गया कि प्लाकाड लेके ना है उसके बावजूद जिस प्लाकार का व्यवार राह उसके चलते मानने लोकसभा अध्यक्ष को 33 मानने सांस्यदों को सेस्पेंट करना पटा इस सेशन के आफरी दिन तक और राज़ा सभा में मान्या 34 सांसिदों को सस्पेंड करना पड़ा इस सेशन के आखरी दिन तक और 11 अन्या सांसिदों को सस्पेंड करना पड़ा जब तक के उनका केस जो प्रिविलेज कमिटी को रिफर हुआ है प्रिविलेज कमिटी को रिफर किया गया है तो कुल मिलाके 45 मानने सदस्यों को राज़सभा में आज सस्पेंड करने का बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ड आज उनके वहवार के कारण ये स्थिती उपलब दोई मैं समझता हूँ ये उनकी प्री प्लाइन स्ट्राटेजी थी वो चाहते ही नहीं थे के हाउस अच्छी तरीके से चले हाउस में जो बड़े इंपोर्टन लेजिसलेशन थे आज तो महिलाओं के आरक्षन का लेजिसलेशन था लोगसभा में जिससे जम्मू और कश्मीर और अन्य पॉंडिचरी में 33% हमारे माता बहनें को आरक्षन देने का बिल राज्यसभा में पारित होना था ये साथ दर्शात है कि जब भी कोई OBC का बेल होता है जब भी कोई पिछले समाज को उनका अधिकार देने का कोई काम होता है जब भी महिलाओं का सन्मान नारी शक्ती को आगे बढ़ाने के लिए प्यदान बंतिर नरेंदर मोदी जी की सरकार अच्छे कदम उठाती है तो कॉंग्रेस को बड़ी पीड़ा होती है कॉमिनिस्टों को बड़ी पीड़ा होती है वो नहीं चाहते है कि महिलाओं का सन्मान वो नहीं जाते हैं